Hello friends, welcome to CRS classes. आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी मैथ्स की worksheet for LKG, UKG and prep class. इन वर्कशीट के थ्रू आप इजीली अपने बच्चों को घर बैठकर मैथ्स सिखा सकते हैं। तो स्टार्ट करते हैं। Question first, write 1 to 50 in boxes. ये क्वेश्चन है फॉरवर्ड काउंटिंग का। आप अपने बच्चे को इसके थ्रू फॉरवर्ड काउंटिंग सिखाएंगे। देखिए, जनरली क्या होता है, जब हम बच्चे को 1 टू 50 तक काउंटिंग सिखाते हैं तो बच्चा उन्हें लर्न तो इजीली कर लेता है, लेकिन लिखते टाइम वो थोड़ा बोर फील करता है। उसके लिए हम क्या एक्टिविटीज इंट्रोड्यूस कर सकते हैं कि हम उसको मिसिंग नंबर की फॉर्म में फॉरवर्ड काउंटिंग लिखने के लिए दे सकते हैं। उससे क्या होता है, बच्चा इस एक्टिविटी को बहुत इंटरेस्ट के साथ करता है। जैसे आप उसे करा सकते हैं 1, 1 के बाद बेटा क्या आता है 2, 3, 3 के बाद 4 गिवन है, 4 के बाद क्या आता है 5, 6, 7, 8, 9, 10। इससे क्या होगा कि बच्चा इस एक्टिविटी को इंटरेस्ट लेके करेगा। 10 के बाद 11, 12, 13, 14, 15 is given, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28 is given, 29, 30. After 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, then 50. इस तरीके से आप बच्चों को फॉरवर्ड काउंटिंग सिखाएंगे। Question 2, count and write. Next question क्या है कि बच्चा काउंट करेगा और देन नंबर लिखेगा। जैसे यहाँ पे स्टार्स गिवन है, बच्चा कैसे काउंट करेगा, 1, 2, 3, 4, 5. In the same way 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 1, 2, 3. इस तरीके से हम बच्चे को काउंट एंड राइट सिखाएंगे।
Now उसके बाद बच्चे को सिखाएँगे what comes before. Before means number से पहले कौन सा नंबर आता है। जैसे फाइव, फाइव से पहले क्या आता है। इसके लिए पहले हम बच्चे को नंबर लाइन इंट्रोड्यूस करेंगे। फ्रेंड्स, मैंने अपनी प्रीवियस वीडियो में बच्चे को before, after, between concept के बारे में बताया था। इसके लिए मैं आपके लिंक शेयर कर दूँगी डिस्क्रिप्शन में, आप वहाँ जाकर देख सकते हैं। जैसे फाइव से पहले क्या आता है नंबर लाइन में, फाइव से पहले फोर, वन फोर फोर्टीन से पहले, उसमें मैंने बताया आपको प्रीवियस वीडियो में कि फर्स्ट डिजिट तो सेम रहेगी और सेकंड डिजिट फोर से पहले क्या आता है थ्री, थर्टी सिक्स से पहले थर्टी फाइव, फोर्टी फाइव से पहले फोर्टी फोर, थर्टी से पहले twenty nine. Now what comes after, हम बच्चों को सिखाएँगे आफ्टर। ट्वेल्व के बाद क्या आता है थर्टीन, सिक्सटीन के बाद सेवनटीन, ट्वेंटी के बाद ट्वेंटी वन, थर्टी नाइन के बाद फोर्टी, एट के बाद नाइन, इलेवन के बाद ट्वेल्व एंड ट्वेंटी फाइव के बाद twenty six. Now fifth question, हम बच्चों को क्या सिखाएँगे, what comes in between. Between मतलब बीच में कौन सा नंबर आता है। हम बच्चे को बताएँगे कि आफ्टर और बिटवीन ऑलमोस्ट सेम होते हैं। जैसे थर्टीन के बाद क्या आता है फोर्टीन, हम इसे कैसे रीड करेंगे thirteen, fourteen, fifteen. Seven, seven के बाद क्या आता है एट, और नाइन से पहले क्या आता है एट, तो seven, eight, nine, twenty two, twenty three, twenty four, twenty eight, twenty nine, thirty. उसके बाद question number six, write numbers name. हम बच्चे को पहले वन टू ट्वेंटी तक नंबर नेम्स लर्न कराएँगे, जैसे कि जनरली हम LKG UKG class में बच्चे को कराते हैं। जब बच्चा नंबर नेम लर्न कर लेगा तो आप उसको ये एक्सरसाइज दे सकते हैं। सेवन, सेवन का नंबर नेम बच्चा लिखेगा S E V E N seven, then four F O U R, ten T E N, twelve T W E L V E twelve, fifteen F I F T double E N fifteen. इस तरीके से आप बच्चे को करा सकते हैं। इसके बाद हम बच्चे को कराएँगे count the shapes and write the numbers. हम बच्चों को शेप इंट्रोड्यूस करेंगे। हम बच्चे से बोलेंगे कि इसमें आपको डिफरेंट डिफरेंट शेप्स दी गई हैं, उसको काउंट करके लिखना है। देखिए जैसे the bird have, This is shape triangle. हम बच्चे को बताएँगे कि ये शेप ट्रायंगल की होती है। अब आपको काउंट करके लिखना है कि पिक्चर में कितने ट्रायंगल्स दिए गए हैं। देखिए तो बच्चा कैसे काउंट करेगा? वन, बच्चा शेप को मैच करेगा यहाँ से, वन टू, कितने ट्रायंगल्स हैं? टू। फिर हम बच्चे को कहेंगे कि ये शेप जो होती है स्क्वायर की होती है। अब आप काउंट कीजिए कि स्क्वायर कितने हैं, तो बच्चे यहाँ से काउंट करेगा वन टू। अगेन फिर हम बच्चे को बताएँगे कि ये शेप जो है ये सर्कल होती है, गोल शेप जो होती है, तो बच्चा काउंट करेगा वन टू, बर्ड की आई भी सर्कल है, टू एंड देन थ्री, इस तरीके से। अगेन ओवल, ओवल की शेप कितनी है? वन। देन रेक्टेंगल, रेक्टेंगल हम बच्चे को बताएँगे वन टू। ठीक है फ्रेंड्स, नाउ हम बच्चे को एक चीज और करा सकते हैं, right, back counting. Back counting लिखना सिखाएँगे बच्चे को। स्टार्टिंग में हम बच्चे को टेन टू वन तक की बैक काउंटिंग सिखाएँगे। जब बच्चा इसे सीख जाएगा तो उसके बाद हम उसे आगे की इंट्रोड्यूस कर सकते हैं। हम बच्चे को सिखाएँगे टेन, टेन से ऊपर क्या आता है? नाइन, नाइन से ऊपर एट, एट से ऊपर सेवन, सेवन से पहले six, then five, four, three, two and one. इस तरीके से हम बच्चे को बैक काउंटिंग सिखाएँगे। नाउ अब हम बच्चे को सिखाएँगे ऐड, कि हम ऐड कैसे करते हैं। इसका, इसके लिए हम बच्चे को टैली मार्क्स इंट्रोड्यूस करेंगे। बच्चे को हम टैली मार्क्स के थ्रू लर्न कराएँगे। जैसे टू, टू के लिए हम कितने डैश खींचेंगे? वन टू, यहाँ कितना है? वन, तो हम वन डैश खींचेंगे। फिर हम बच्चे से कहेंगे कि इसे काउंट करें, one two three, one two three, तो बच्चा यहाँ लिखेगा थ्री। देन फोर, हम बच्चे से बोलेंगे फोर लाइंस खींचिए, one two three four, and then यहाँ क्या है? टू, वन टू। फिर हम बच्चे से बोलेंगे कि इसे काउंट कीजिए, one two three four five six. इस तरीके से बच्चा सॉल्व करेगा, one two three, one two three, one two three four five six. Now subtract, हम बच्चे को सिखाएँगे सब्ट्रैक्ट करना। यहाँ कितना दिखा हुआ है? टू, तो हम लिखेंगे वन टू। कितना माइनस करना है? वन, यानी कि एक हमें घटाना है। हम क्या करेंगे? वन को कैंसिल कर देंगे क्योंकि यहाँ वन दिया हुआ है, तो आंसर क्या होगा? वन। इसी तरीके से यहाँ क्या है? वन टू थ्री, कितने माइनस करने हैं? टू, वन टू, तो कितना बचा? One. Again one two three four five, हम बच्चे को बोलेंगे कितना माइनस करना है? थ्री, तो थ्री को कैंसिल करेगा बच्चा, वन टू थ्री, तो कितना बचा? One two.
तो इस तरीके से हम बच्चों को मैथ्स की वर्कशीट कराएँगे। फ्रेंड्स, I hope आपको ये वीडियो देख के अच्छा लगा होगा। अगर आपको अच्छा लगे तो आप प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब कर सकते हैं। Thanks for watching.